26 बच्चे जिन्हें जिंदा गाड़ दिया गया। बात है साल 1976 California की, जब 5 से 14 साल के 26 बच्चे स्कूल से घर जा रहे होते हैं, तभी अचानक उनके बस के सामने 3 किडनैपर मास्क लगाकर और गन लेकर आते हैं और उन 26 बच्चों को School Bus के ड्राइवर के साथ किडनैप कर लेते हैं। जिसके बाद वो उस बस को 12 घंटे तक चलाकर California से दूर एक खदान में ले जाते हैं, जहां वो उन बच्चों को ज़मीन में गड़ी एक कंटेनर में जाने को कहते हैं, जहां पानी और खाना कुछ भी नहीं होता, सिर्फ कुछ बॉक्स और गद्दे पड़े रहते हैं। जिसके बाद वो 3 किडनैपर्स उन बच्चों के माँ बाप को पैसों के लिए मांग के लिए फ़ोन लगाने जाते हैं। वहीं दूसरी ओर उस कंटेनर में ऑक्सीजन न होने के कारण उन बच्चों का दम घुटने लगता है और भूख से तड़प रहे होते हैं। जिसके 16 घंटे बाद बस ड्राइवर और कुछ बच्चे पास में पड़ी गद्दी को जमा कर उस पर चढ़ जाते हैं और कंटेनर में लगी ढक्कन को हटाने लगते हैं, जिसके बहुत ट्राई करने के बाद वो उससे सक्सेसफुली हटा देते हैं और वहां से भाग निकलते हैं। जिसके 2 हफ्ते बाद पुलिस उन किडनैपर्स को अरेस्ट कर लेती है।